Hi everyone, this is Pawan Sharma. इस वीडियो में मैं आपके लिए एक चार्ट एनालिसिस लेकर आया हूं। इस पर्टिकुलर स्टॉक ने 16 साल के कंसोलिडेशन के बाद में, मतलब 16 साल तक एक पर्टिकुलर जोन के नीचे उसने ट्रेड किया और 16 ईयर के बाद में रिसेंटली I think last एक दो दिन पहले उसने उस पर्टिकुलर जोन को ब्रेकआउट किया है। जब भी कोई स्टॉक इतने बड़े कंसोलिडेशन के बाद में एक इंपॉर्टेंट लेवल को ब्रेक करता है तो ये एक्सपेक्ट किया जाता है दैट ये स्टॉक अब फर्दर राइज के लिए रेडी है। ऑफकोर्स रिस्क फैक्टर हमेशा रहता है, तो उसको भी हम डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर अगर हम टारगेट की बात करें तो स्टॉक ने जो पहले लो बनाया था और वहां से जो राइज करके उसको ब्रेक किया है, आपको ये भी मैं आपको चार्ट पे समझाऊंगा। तो यहाँ पर जितना बड़ा मूवमेंट उसने अभी रिसेंटली लिया है, तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ से स्टॉक फर्दर राइज कर सकता है एटलीस्ट उतने ही पॉइंट्स। और अगर कंपनी के फंडामेंटल्स को भी देखेंगे तो कंपनी कहीं ना कहीं धीरे धीरे प्रॉफिटेबल होती जा रही है। तो ये सारी चीजें हम यहाँ पर इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और ऑफकोर्स ये इन्वेस्टमेंट एडवाइस बिल्कुल नहीं है, ये आपके लिए चार्ट एनालिसिस है। कोई भी ट्रेड अगर आप लेते हैं तो एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह कीजिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो यार पहला काम भी जाके सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करेंगे तो आने वाले सारे वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। और अगर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करेंगे तो वहां पर आपको हमारे कुछ वेबसाइट का लिंक मिलेगा, कुछ डीमेट अकाउंट का लिंक्स मिलेगा। और मार्केट के लाइव अपडेट्स के लिए, मतलब मार्केट कहाँ ट्रेड कर रहा है, क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, ओआई क्या बात करी, सब चीज़ को अगर आपको जानना है तो you can join me in my Telegram, free of cost है। अगर हमारे नाम पे कोई आपसे पैसे मांगे प्लीज उसको ब्लॉक कीजिएगा। तो चलिए चार्ट के ऊपर चलते हैं, देखते हैं हम किस स्टॉक के बारे में बात करें, उसके फंडामेंटल्स को देखते हैं, उसके चार्ट को चेक करते हैं और कौन कौन से लेवल्स हमारे लिए क्रूशियल रहेंगे वो सब डिस्कस करते हैं। जिस स्टॉक की हम बात कर रहे हैं वो है वैनबरी लिमिटेड। वैनबरी को पहले आप चेक कीजिएगा वन डे टाइम फ्रेम पर। तो वन डे टाइम फ्रेम पर अगर आप देखेंगे, ये मैं आपको मार्च से दिखा रहा हूँ। मार्च में उसने एक रिसेंट हाई बनाया था that was of 180। उसके बाद में एक लो बनाया 123 का, फिर से उसी लेवल को अटेम्प्ट किया गया ब्रेक करने के लिए, लेकिन ब्रेक नहीं हुआ, वहीं से वापस रेजिस्टेंस मिला और नीचे गिरा। इस बार उसने जो नया हाई लो बनाया वो था 130 का, ये 123 का था। फिर राइज किया उसी लेवल के आसपास आके फिर से रेजिस्टेंस फेस किया and once again same support. तो इसको हम कहते हैं फ्लैट सपोर्ट। फ्लैट सपोर्ट का मतलब होता है कि स्टॉक एक अपने आप को सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है कि ये लेवल अब उसके लिए क्रूशियल लेवल बन जाता है। और जब भी स्टॉक नया फ्लैट सपोर्ट बनाता है तो समझ जाइएगा कि ये अब हमारा सपोर्ट टू हो गया, इमीडिएटली सपोर्ट वन हो गया। तो हमारे पास जो अगला सपोर्ट निकल के आया वो आया 155 का, और उसके बाद में इसने इसको ब्रेक किया and this level is of 180। और गाइस ये जो भी लेवल हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं ये आपको एग्जाम्पल के लिए हम बता रहे हैं, इसको इन्वेस्टमेंट वाइज बिल्कुल मत समझिएगा। कोई भी ट्रेड लेना है तो खुद भी एनालिसिस जरूर कीजिएगा। अब एक बार इसको वापस से चेक करते हैं वन वीक टाइम फ्रेम के ऊपर। वन वीक को अगर चेक करेंगे तो वन वीक पे आपको ऐसा नजर आएगा। अब हम जितने भी रिसेंट लोज बने हैं सबको अगर कनेक्ट करेंगे तो इसने जो पैटर्न बनाया है ये पैटर्न है हमारे पास में ascending triangle, ascending triangle pattern. ये बेसिकली एक बुलिश पैटर्न होता है।
और यहाँ पर अब हमारे पास जो सपोर्ट है वो ये है। तो जब हम बात कर रहे थे रिस्क फैक्टर की, तो ये है वो हमारा जो रिस्क फैक्टर है। जब तक स्टॉक इस लाइन के ऊपर है आप समझ जाइएगा कि आपका स्टॉक बुलिश मोमेंटम है, क्योंकि हो सकता है ये यहाँ से वापस आके डिप करे, राइज करे, डिप करे, राइज करे। जब ये लेवल ब्रेक करेगा और लेवल ब्रेक करने के बाद अगर यही रेजिस्टेंस मिला, तब हमारा ये स्टॉक कहता है कि अब आपका इससे निकलने का टाइम आ गया है, अब यहाँ पर आप इन्वेस्टेड नहीं रहेंगे। तो ये हमारे लिए एक क्रूशियल लेवल, इसको आप स्टॉप लॉस भी कह सकते हैं। अब मैं आपसे कह रहा था कि ये 16 ईयर के बाद में ब्रेकआउट किया है, लेकिन यहाँ तो अभी आप सिर्फ कुछ महीने का ही डेटा चेक कर रहे हैं। अब मैं आपको लेकर जा रहा हूँ वन मंथ के टाइम फ्रेम के ऊपर। अगर आप वन मंथ का टाइम फ्रेम देखेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा नजर आएगा। इसने 2007 में लिस्ट हुई थी ये कंपनी, इसने यहाँ पर इसी लेवल को 2008 में हिट किया था, 2008 में। उसके बाद एक लो बना, दैट वाज अ 40, फिर 90 के आसपास का हमारे पास में एक हाई बना, फिर से नीचे गिरा। इस बार जो उसने लो बनाया वो था दस रुपए का, और दस रुपए के बाद में सीधा सौ रुपए को टच किया, फिर अगला लो बनाया और यहां से जो भागा भागता चला गया और वापस से थोड़ा सपोर्ट जो मिला वो मिला वन अगेंस्ट 155 के आसपास। अब यहां से अगर आप देखेंगे, जैसे मैं आपको बता रहा था कि स्टॉक में क्या, जब हम टारगेट की बात करते हैं तो प्रीवियस सपोर्ट से जितना स्टॉक ने राइज किया है और रेसिस्टेंस फेस किया है, तो अगर आप यहाँ चेक करेंगे ये वाला लेवल, तो यहाँ पर अगर आप चेक करें तो लगभग ये हमारे पास में 80 पॉइंट का आ रहा है। अगर आप इधर से इधर चेक करेंगे तो लगभग आपके पास में 70 टू 80 पॉइंट का ही राइज है। अब हमारे पास अगला टारगेट क्या रहेगा, अब आपको यहां से लेके यहां पे मैच करना है, this is coming around 100 point. तो अब ये स्टॉक अगर इस लेवल को होल्ड कर लेता है तो डेफिनेटली हमारे पास में 280 से लेके 300 के टारगेट रहेंगे। अब जब स्टॉक में 280 से लेके 300 की बात कर रहे हैं तो ये रातों रात तो पूरा होगा नहीं, हफ्तों में भी पूरा नहीं होगा। इसका मतलब है कहीं ना कहीं इस स्टॉक के अंदर आपको लॉन्ग टर्म आउटलुक लेके चलना पड़ेगा। और जब भी हम स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए लेके चलते हैं तो कुछ उसके रूल्स बनते हैं। पहला ये है कि कभी भी 100% आपको इसमें इन्वेस्ट नहीं करना है। दूसरा रूल ये है आपको पेशेंस बिल्ड करना है, पेशेंस रखेंगे तभी आपका मार्केट ग्रो करेगा, तो आपका भी मोमेंटम बना रहेगा और आप लंबे प्रॉफिट बुक कर पाएंगे। थर्ड पॉइंट क्या रहेगा, आपको मार्केट कंडीशंस को भी देखना है। अगर मार्केट में इमीडिएटली जब हम करेक्शन की बात कर रहे हैं रिसेंटली, तो अगर ऐसा कुछ आता है तो हो सकता है आपको थोड़ा सा बीच में लॉस देखने को मिले और आपको थोड़ा सा पैनिक भी हो। तो अगर आपको थोड़ा सा वेट करना है तो करेक्शन के बाद भी आप वेट कर सकते हैं। तो इसको आप कंडीशन कर दीजिएगा कि you can also enter after correction. हमारे पास जो बाय जोन है, हमारे पास दो तरह के जोन बनते हैं। एक तो होता है सप्लाई जोन, सप्लाई जोन होता है हमारे पास जिसको आप बाय जोन कहते हैं, बाय जोन, और दूसरा होता है हमारे पास नहीं, ये होता है हमारे पास sell zone, my mistake, sell zone, और दूसरा होता है हमारे पास डिमांड जोन। तो डिमांड जोन हमारे पास में बाय जोन होता है। तो यहाँ पर जो डिमांड जोन बन रहा है वो आपको मैं अभी जब वीकली टाइम फ्रेम पर जाएंगे तो आपको मैं दिखा दूंगा कि हमारे पास डिमांड कहां पर जनरेट हो रही है इस पर्टिकुलर स्टॉक में, तो वही हमारा बाय जोन बनेगा। उसके लिए हम आते हैं वापस से वीकली टाइम फ्रेम पर। वीकली टाइम फ्रेम पर थोड़ा सा ज्यादा क्लियर नजर आएगा ये वाला। तो ये जो हमारे पास में ये कंसोलिडेशन है यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो ये बेसिकली हमारा डिमांड जोन है। तो हमारे पास कोई भी अगर फ्रेश अपॉर्चुनिटी अगर आपको देखनी है, अगर आपने ऑलरेडी बाय किया हुआ तो होल्ड करके रखिएगा और एज एन एंड आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज कीजिएगा। और ये हमारे पास में इमीडिएट इसने जो सपोर्ट लिया है, this is coming around वन नाइन्टी फाइव से लेके वन एट्टी का। और अगर आप यहाँ देखेंगे तो लगभग मुझे ये लग रहा है कि इमीडिएटली अगर हम 160 की बात करें और उसके बाद धीरे धीरे इसको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ चलें और नहीं इस पर रोक पाएगा तो आपके लिए फिर ये वाला डिमांड जोन बनेगा। डिमांड जोन मतलब जब ये इसको हिट करके, इसको हिट करके राइज करना शुरू करे, कंडीशन नंबर वन इसको हिट करे और राइज करे तो आपकी ये हमारा एंट्री बनेगा। दूसरा कंडीशन नंबर टू इसको ब्रेक करे, ये हमारा एंट्री बनेगा। और कंडीशन नंबर थ्री तो मैंने आपको बता ही दिया कि यहाँ पर आपके पास में ये करंट हमारे पास में जो लेवल है, ये जोन हमारा डिमांड जोन बनेगा। हो सकता है कुछ टाइम के लिए इस लेवल पे कंसोलिडेट करे और अच्छी मूवमेंट करे। अब कंपनी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, उसके लिए चलते हैं स्क्रीनर के ऊपर। कंपनी 1988 में इनकॉर्पोरेट हुआ था। It is into pharmaceutical business. तो W L is pharmaceutical company with a presence in API global market and domestic branded formulation, which means जो सेक्टर है वो फार्मा सेक्टर रहेगा। अगर आप रिसेंटली चेक करेंगे तो फार्मा सेक्टर ने काफी अच्छी ग्रोथ अपॉर्चुनिटी शो किया है और एक प्रॉमिसिंग सेक्टर बन के आया है। उसके बाद अगर आप देखेंगे कंपनी का मार्केट कैप 630 है, स्टॉक का पी 20.6 है, आरओसी हमेशा अच्छा होना चाहिए तो यहाँ पर तो काफी अच्छा है। उसके अलावा करंट प्राइस 192 है। हाँ, of course debt is there, this is this can be one of the concern, but थोड़ा सा नीचे चलते हैं कंपनी के। अब यहाँ पे चेक करेंगे कॉन्स प्रॉस को, आप देख लीजिएगा इसको, this is just verbatim, मैं भी आपको पढ़ के बताऊंगा, तो आप यहाँ पर स्क्रीनर डॉट इन पे जाके चेक कर लीजिएगा। और अगर फार्मास्यूटिकल के पीयर्स की बात करें तो सारे Sun Pharma, Cipla and all these are peer for this one. हम आते हैं क्वार्टरली रिजल्ट के ऊपर। क्वार्टर रिजल्ट में अगर आप चेक करेंगे तो कंपनी लगातार प्रॉफिट पोस्ट कर रही है from last one two three four five quarter से। उससे पहले देखिएगा कंपनी लॉस पोस्ट करी, बीच में एक बड़ा सा हमारे पास में आ, एक प्रॉफिट आया था, अदरवाइज उससे पहले भी लॉस थी। तो इसलिए मैंने कहा था कंपनी धीरे धीरे प्रॉफिट में आना शुरू कर दिया है। तो ये एक फैक्टर जिसको मैं कंसिडर कर रहा था। उसके अलावा अगर हम चेक करेंगे प्रॉफिट लॉस, ये हमारे पास में कंसोलिडेटेड है। अगर आप यहाँ भी देखेंगे तो it this is once again back in, थोड़ा सा बीच में डिप मार रहा है, लेकिन यहाँ पर once again from last six quarter five quarter अभी ये कंपनी प्रॉफिटेबल है। अगर सेल्स की बात करें तो सेल्स में टेन ईयर तो नहीं है, फाइव ईयर में एट परसेंट है, थ्री ईयर्स में फोर्टीन परसेंट है। और अगर टीटीएम की बात करें तो फिफ्टीन, मतलब कंपनी ग्रो कर रही है। टीटीएम का मतलब है टिल डेट। और अगर कंपाउंड प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर भी अच्छा है हमारे पास, टेन ईयर के बाद ट्वेंटी टू सी ए जी आर अगर देखिए वन ईयर में थ्री जीरो फोर, मतलब कंपनी लगातार कहीं ना कहीं आपको प्रॉफिट दे ही रही है। इसलिए हम कह सकते हैं that it's a good stock for our portfolio. और अगर टोटल एसेट्स की बात करें, कैश फ्लो देख लीजिएगा, सब में अभी पॉजिटिव में चल रहा है। और अगर हम बात करें शेयर होल्डर पैटर्न्स की, यहाँ पर जब कंपनी लिस्ट हुई थी या चार पाँच साल से देखें लगभग वही थोड़ा बहुत डिफरेंस आया है, थोड़ा बहुत डिफरेंस आता है, बट ऑलमोस्ट स्टैटिक है, थर्टी नाइन से ऊपर ही लगातार प्रमोटर इसके अपने शेयर को होल्ड कर रहे हैं, बाकी ज़्यादातर पब्लिक के पास ही है और दैट्स इट. और गाइज ये रहेगा हमारा analysis for Venbury and this is going to provide good opportunity. और रिस्क फैक्टर का जरूर ध्यान रखिएगा, सोलह साल का ब्रेकआउट है, हो सकता है थोड़ा सा फर्दर मूव के लिए वेट करे, थोड़ा सा कंसोलिडेट करे और थोड़ा सा ध्यान रखिएगा मार्केट सेंटिमेंट्स का भी करंट मार्केट को देखते हुए। और वीडियो पसंद आता है तो लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, until then take care guys, have a nice day, bye.